नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम sattu का आटा घर पर बनाएंगे, जिसे ज़्यादातर हम गर्मियों में खाना पसंद करते हैं और ये फाइबर और प्रोटीन से भरपूर है। तो अगर हम इसे रोज़ डाइट में लेंगे तो इससे हमारा वज़न भी कम होगा। और sattu के आटे से बहुत सारी recipes बनती हैं। गर्मियों में अक्सर हम sattu का sharbat ज़्यादा बनाते हैं, जिससे हमें शरीर में नेचुरली ठंडक मिलती है। और sattu के आटे के कचौड़ी, पराठे वगैरह सब कुछ बहुत ही अच्छे बनते हैं और मार्केट में ये काफ़ी महंगा मिलता है, लेकिन हम इसे घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना बहुत ही आसान विधि से sattu का आटा।
sattu का आटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक टीस्पून जीरा लिया है, वन फोर्थ कप बादाम, आधा कप दलिया लिया है और एक कप मैंने यहाँ पर भुना हुआ चना लिया है, जिसे फुटाना भी कहते हैं। और ये सभी चीज़ें अक्सर हमारे घर में होती ही है, तो हम आसानी से sattu का पाउडर घर पर बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम भुना चना को एक डिश में ले लेंगे और जितना हो सके उतने इसके छिलके निकाल लेंगे। तो हम दोनों हाथ में इस तरह से रगड़ेंगे तो छिलके आसानी से निकल जाएंगे। तो यहाँ पर हम जितने हो सके उतने छिलके निकाल लेंगे। और छिलके निकालने के बाद मैंने यहाँ पर चना और छिलके को अलग कर लिया है। अब हम पैन में दलिया डाल देंगे और साथ ही साथ बादाम भी ऐड करेंगे। अब इसे धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे। भूनने में हमें तीन से चार मिनट लगेंगे। दलिया का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए तब तक हमें इसे भूनना होगा। दोस्तों, वैसे तो sattu का पाउडर बहुत अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। गेहूं का यूज़ करके भी बनाया जाता है और जौ का यूज़ करके भी बनाया जाता है। तो यहाँ पर जो मैंने बनाया है वो आसान सी सामग्री के साथ बनाया है। तो यहाँ हमारे दलिया भून चुके हैं। अब उसी में हम जीरा भी डाल देंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। और जीरा भूनने के बाद हम गैस बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद इसमें भुना हुआ चना भी ऐड करेंगे। वैसे तो ये चना भुना हुआ ही होता है, लेकिन गैस बंद करने के बाद इसमें ऐड करेंगे तो वो भी अच्छे से क्रिस्प हो जाएंगे और हमें पीसने में आसानी रहेगी। तो यहाँ हमने सभी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। अब इसे बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब तक हमें इसे ठंडा करना होगा। तो यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो गई है और क्रिस्प भी हो गई है। तो इसे हम आधा आधा करके मिक्सी जार में निकाल लेंगे। हमें इसे दो बार पीसना होगा। तो पहले मैंने आधा इसमें निकाल लिया है और इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। हमें यहाँ बिल्कुल आटे की तरह इसे पीसना है। अब पीसी हुई सामग्री को हम एक बार छान लेंगे। इसे छानना ज़रूरी है क्योंकि अगर हमें इसका sharbat बनाना हो तो इसमें थोड़े मोटे दाने आएंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसे हम एक बार छान लेंगे और जो थोड़ा सा मोटा हुआ रह गया है उसे भी हम मिक्सी जार में डाल देंगे और बाकी का जो बचा है उसी के साथ इसे भी पीस लेंगे। तो यहाँ हमारा सेकेंड बैच भी रेडी है, इसे भी हम छान लेंगे। तो यहाँ हमारा बहुत ही हेल्दी प्रोटीन और फाइबर से भरपूर sattu का आटा रेडी है। तो फाइनली छानने के बाद आप देख सकते हो कि एक चम्मच जितना बचा है तो मिक्सर में भी हमारा आटा बहुत ही अच्छे से पीस गया है। अब sattu को हम एयरटाइट कंटेनर में निकाल लेंगे। इसे फ्रीज़ में रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने सभी चीज़ों को अच्छे से भुना है तो इसे बाहर रखेंगे तो भी ये ख़राब नहीं होगा। तो दो से तीन महीने तक हम इसे आराम से बाहर रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत हो तब हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ हमारा sattu रेडी है और सबसे पहले हम इसमें से sharbat बनाएंगे। तो sharbat बनाने के लिए हम ग्लास में दो चम्मच sattu लेंगे। अब उसी के साथ पौना चम्मच काला नमक ऐड करेंगे और पौना चम्मच हम भुना हुआ जीरा पाउडर भी ऐड करेंगे। आधा नींबू निचोड़ेंगे और एक गिलास ठंडा पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमारा सॉल्टेड sharbat रेडी है। अगर आपको मीठा पसंद है तो आप इसमें गुड़ भी ऐड कर सकते हो और गुड़ की मात्रा आपको मीठा कितना पसंद है उसी के हिसाब से ऐड कर सकते हो या फिर चीनी भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ हमारा एनर्जी से भरपूर sattu का sharbat रेडी है। अब उसी sattu का यूज़ करके हम thepla भी बनाएंगे। तो इसके लिए मिक्सिंग बोल में एक कप गेहूं का आटा लेंगे। अब उसी के साथ हमने जो sattu बनाया था वो आधा कप ऐड करेंगे। आधा कप कद्दूकस की हुई पत्ता गोभी भी ऐड करेंगे और वन फोर्थ कप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून अदरक मिर्ची की पेस्ट ऐड करेंगे। आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हींग ऐड करेंगे और स्वादानुसार नमक भी डाल देंगे। अब एक टीस्पून मैंने यहाँ पर अजवाइन ली है। अजवाइन को हाथ से ही थोड़ा सा मसल कर ऐड करेंगे। दो टीस्पून सफ़ेद वाले तिल ऐड करेंगे और दो टीस्पून जितना सरसों का तेल भी ऐड करेंगे। अब इन सभी सामग्री को अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपके पास सरसों का तेल नहीं है तो जो तेल आप घर में यूज़ करते हो वो ऐड कर सकते हो। आप चाहे तो घी भी ऐड कर सकते हो। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और ना ज़्यादा नर्म ना ज़्यादा सख्त ऐसा आटा लगा करके तैयार करेंगे। वैसे तो sattu का स्टफ़ पराठा बनता है, लेकिन आज हम इसका thepla बनाएंगे और वो भी बहुत ही अच्छे बनते हैं, खस्ता बनते हैं और गरम-गरम खाने में बहुत ही मज़ा आता है। और आप चाहे तो इसमें बारीक कटे हुए प्याज के टुकड़े भी ऐड कर सकते हो। आप चाहे तो कद्दूकस किया हुआ गाजर भी ऐड कर सकते हो, कद्दूकस की हुई लौकी भी ऐड कर सकते हो, आप मेथी या पालक की भाजी भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा thepla बनाने के लिए डो रेडी है। अब वन फोर्थ टीस्पून जितना तेल ऐड करेंगे और फिर से थोड़ा सा मसल लेंगे। अब हमें यहाँ पर इसे रेस्ट देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हम तुरंत इसके thepla बनाएंगे। तो एक मीडियम साइज़ की लुई तोड़ लेंगे और इस तरह से पेड़े बना लेंगे।
अब सूखा आटा लगाकर thepla बेल करके रेडी करेंगे। और अगर लगे कि किनारी फट रही है तो हम इसे इस तरह से दबा सकते हैं और फिर से इसे बेल लेंगे, तो किनारी ज़्यादा फटेगी नहीं। और thepla हमें ना ज़्यादा मोटा रखना है और ना ज़्यादा पतला। अब thepla को हम गर्म तवे पर सेक लेंगे। जब लगे कि नीचे से थोड़ा सा सिक गया है तब हम इसे पलट देंगे। अब दोनों साइड पर थोड़ा सा तेल स्प्रेड करेंगे और पलट पलट कर सेक लेंगे। इस thepla को सीखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस कुछ सेकंड ही लगेंगे। और हमें इसे बहुत ज़्यादा देर तक सीखना भी नहीं है, नहीं तो ये बहुत ही कड़क हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा thepla बहुत ही अच्छे से सीख गया है, तो इसे उतार लेंगे। और समान विधि से हम बाकी के thepla भी बना लेंगे। हमने जितना डो बनाया है उसी में से 10 मध्यम साइज़ के thepla बनाए जा सकते हैं। देखा ना दोस्तों, sattu का thepla बनाना कितना आसान है। और सच में दोस्तों ये बहुत ही हेल्दी है। अगर आप डाइट करते हो तो आप इसमें तेल स्किप कर सकते हो, ये बिना तेल के भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दोस्तों आज की homemade sattu और sattu पराठा और sattu का sharbat रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।